Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 116 को आज हम देखेंगे। इससे पहले मैंने 115 क्वेश्चन तक का जो वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है। हम आपको 100 प्लस इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर में जो TET exam में जो मैथ के क्वेश्चन पूछे गए, मोस्टली CTET exam में जो पूछे गए हैं, तो वही हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। लग, हर एक TET exam में लगभग आपका जो सिलेबस है वो सेम ही रहता है। तो CTET में मोस्टली आपसे 15 मार्क्स का पेडागोगी पूछ लिया जाता है, थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पे आ जाता है, लेकिन हर एक TET exam के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए। जो लोग तैयारी कर रहे हैं, आपके साथी दोस्त मित्र भाई बहन जो भी तैयारी कर रहे हैं, प्लीज़ वहाँ तक पहुँचाइए और काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली हंड्रेड प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की ये सीरीज़ है। आपको CTET exam में यहीं से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं विदाउट टाइम वेस्ट करते हुए। क्वेश्चन आपका है, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा। तो क्वेश्चन मैंने सिर्फ हिंदी लैंग्वेज में लिख रखा है, because क्या था दोनों लैंग्वेज अगर मैं लिख लेता हूँ तो देखो पूरा जो स्क्रीन है आपका क्वेश्चन से ही कवर हो जाता है, ठीक है। तो नाउ देखो क्वेश्चन आपका, यदि छः और सात का जो लासा है, LCM of six and seven X Y के लासा का आधा है। इसने बोला है जो सिक्स और सेवन का जो भी आपका एलसीएम है, एक्स और वाई का जो भी एलसीएम आता है उसका आधा है। यदि एक्स का मान जो है वो आपका बारह है तो आपको वाई की वैल्यू बतानी कितनी होगी। ये क्वेश्चन CTET 2021 में आपसे पूछा गया। देख लीजिए CTET में कैसे लेवल आपका रहता है क्वेश्चंस का, और मैं प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। जो हमारे साथ बने हुए लोगों को तो पता ही होगा, बेस्ट मटेरियल वहीं से आपके क्वेश्चन बन रहे हैं और आ सकते हैं। प्रैक्टिस सेट बहुत ही अच्छी तरीके से हम आपको कराना है। एनालिसिस के बाद जो 28 और 9 को जो एग्जाम हुआ है, तो देखो क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन में आपको बोला गया है छः और सात का जो एलसीएम है, तो आपको लिखना है LCM of six and seven. जो सिक्स और सेवन का जो एलसीएम है वो एलसीएम ऑफ एक्स और वाई, एलसीएम ऑफ एक्स और वाई का हाफ है, ठीक है। ये क्वेश्चन में बोला गया है जो छः और सात का जो एलसीएम है एक्स और वाई के एलसीएम का आधा है, ठीक है। नाउ अब यहाँ तक I hope सब कुछ क्लियर होगा। नाउ अब देखो सिक्स और सेवन का जो एलसीएम होता है दोस्तों वो आपका होता है कितना, सिक्स और सेवन का जब आप एलसीएम लोगे तो you will get forty two, okay forty two हो गया। तो नाउ अब आप क्या लिखोगे, LCM, LCM of X comma Y upon two, okay, LCM of X comma Y upon two. अब यहाँ से देखो एक्स और वाई का जो एलसीएम है कितना आएगा, अब मैं यहाँ लिख रहा हूँ एलसीएम ऑफ एक्स वाई कितना हो जाएगा, आप क्रॉस मल्टीपल इजीली आप यहाँ से कर सकते हो। तो एक्स और वाई का जो एलसीएम आएगा दोस्तों वो आएगा टू मल्टीप्लाई फोर्टी टू यानी कि एट्टी फोर, वो आपका एलसीएम आ गया एक्स और वाई का, ठीक है। यहाँ तक उम्मीद करता हूँ सब कुछ क्लियर होगा। अब देखो क्वेश्चन को रीड करिए। क्वेश्चन बोला गया जो एक्स का जो मान है वो दे रखा है बारह, तो वाई की वैल्यू आपको बतानी है। तो देखो अगर हम यहाँ पे, यहाँ मैं करता हूँ सॉल्व, एलसीएम ऑफ एक्स के प्लेस में रखना ट्वेल्व और comma y is equal to आपका आ रहा है एट्टी फोर, ठीक है, क्योंकि मैंने एक्स के प्लेस पे क्या रख दिया, ट्वेल्व रख दिया। अच्छा जरा आप ये बताइए ऑप्शन में से मैं ऐसी कौन सी वैल्यू रखूँ जो ट्वेल्व और ट्वेल्व के साथ बना के वो एट्टी फोर एलसीएम बना दे, तो सीधा से हमें दिख रहा है सेवन। अगर मैं ट्वेल्व कॉमा सेवन वाई के मान अगर मैं सेवन ऑप्शन से ले लेता हूँ तो जो मेरा एलसीएम है दोस्तों वो आपका आ जाएगा एट्टी फोर, सिंपल। तो आप इजीली यहाँ से बता सकते हो जो वाई की जो वैल्यू है, जो वाई की जो वैल्यू है दोस्तों फ्रेंड्स वो आपकी आ गई सेवन। तो क्वेश्चन फिनिश, और देखो यही आपका आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा option D. And now this is our final answer, option D is the correct option this question. तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सब कुछ समझ आ गया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो आप प्लीज़ वीडियो को आप वापस से प्ले करके देख सकते हो। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, take care and wait for the next video.